नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel GK Pathshala में। दोस्तों हमारी बात चल रही थी अधिगम के जो सिद्धांत है उनके बारे में, जिसमें जो आज की जो नेक्स्ट कड़ी है उसमें हम बात करेंगे क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत, या दूसरी नाम से बात करें तो इसका सक्रिय अनुबंधन सिद्धांत। तो क्रिया प्रसूत एक्चुअल में होता क्या है, क्रिया प्रसूत, उसके बारे में बात कर लेते हैं सबसे पहले तो। अब देखो क्रिया प्रसूत का वास्तव में मतलब क्या है, ऑपरेंट जो है मतलब जो क्रियाएं हैं वो मनुष्य के द्वारा एक तरह से नियंत्रण में रहती है। भाई मानव द्वारा जो क्रियाएं ऐच्छिक रूप में प्रकट की जाती है ना, ऐच्छिक रूप से, वही क्या है, क्रिया प्रसूत है एक तरह से। भाई प्राणी है वो जो पर्यावरण में सक्रिय रहकर कार्य करता है वो क्रिया प्रसूत है। तो जो इसके प्रतिपादक थे BF Skinner जो अमेरिका के, इन्होंने क्या किया था, जो ऐच्छिक अनुक्रियाएं जो गठित होती है उन्हीं का क्या किया था, अध्ययन किया था। भाई प्राणी है वो अपने पर्यावरण में सक्रिय रहता है तो क्या क्या क्रियाएं करता है, और इसी क्रियाओं को उन्होंने क्या नाम दिया था, क्रिया प्रसूत नाम दिया था। तो इसके अन्य नामों की बात करें तो क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत के अन्य नाम है सक्रिय अनुबंधन सिद्धांत, नैमित्तिक अनुबंधन। नैमित्तिक अनुबंधन का मतलब इसमें देखो जो खानी है उसमें क्या है, लीवर दबाया जाता है, तो लीवर दबाने की अनुक्रिया के फलस्वरूप क्या है, भोजन प्राप्त होता है। यानी लीवर दबाने की अनुक्रिया भोजन प्राप्त करने के निमित्त है, इसलिए क्या है इसको नैमित्तिक अनुबंधन भी कहा जाता है। R S theory यानी रिस्पॉन्स पहले होगा, इसमें जो अनुक्रियाएं वो पहले होंगी और जो उद्दीपक है वो बाद में मिलेगा। भाई जो भोजन है पहले चूहा क्रियाएं करेगा, उसके बाद उसको क्या है, भोजन मिलता है, इसलिए आर एस स्टिमुलस बाद में आएगा उद्दीपक। फिर है कार्यात्मक प्रतिबद्धता सिद्धांत या अनुक्रिया, ये सेम ही है, आर एस पहले अनुक्रिया फिर उद्दीपक सिद्धांत और अनुक्रिया अनुबंधन सिद्धांत, ये सारे इसके अन्य नाम है। देखो नामों से कई सीधा सा क्वेश्चन आता है, नाम दे दिया और आपको ये पूछ सकता है कि इस सिद्धांत के या इस अधिगम सिद्धांत के प्रतिपादक कौन थे, तो वो आपको बताना है। तो ये नाम सारे ध्यान में रखो आप, कोई सा भी पूछा जा सकता है। अब प्रतिपादक की बात करें तो BF Skinner थे, बुरहास फ्रेडरिक Skinner अमेरिका के थे। अब देखो प्रयोग इन्होंने चूहे के ऊपर किया था, और अन्य प्रयोगों की बात करें तो वो अन्य जैसे जानवरों की बात करें तो वो किसके ऊपर किया था, कबूतरों के ऊपर किया था। तो सबसे पहले तो इसके प्रयोग के बारे में देख लेते हैं थोड़ा सा। एक Skinner बॉक्स आता है, जैसे ये चित्र में आपको दिख रहा है Skinner बॉक्स या समस्या बॉक्स है। इसमें क्या है कि जो चूहा है जो अंदर घूमता है और अनायास उससे क्या है जो लीवर दबता है। भाई जो चूहा जो कबूतरों के ऊपर प्रयोग किया था, इसमें ये जो चूहा है वो क्या था, भूखा था।
ये भूखा चूहा था, Skinner बॉक्स आपको दिख रहा है, समस्या बॉक्स। तो चूहा भूखा था, अब भूखा आदमी है वो तो अनुक्रियाएं करेगा ही करेगा। तो अनुक्रियाओं के फलस्वरूप भाई भूखा रख दिया तो चूहा चारों तरफ घूमेगा इसमें, अब बाहर उसको जा नहीं सकता, अब उसको खाना दिखाई नहीं दे रहा है। यहाँ सबसे बड़ी बात है, यहाँ जो उद्दीपक है वो दिखाई नहीं दे रहा है। अब यही बॉक्स में एक जगह इसने क्या है, लीवर फिट कर दिया, तो जैसे घूम रहा है बार बार अनुक्रियाएं कर रहा है, तो अचानक एक बार क्या होता है, वो लीवर दब जाता है। तो लीवर दबते ही क्या है, भोजन अपने आप ऑटोमेटिक क्या है, इससे अंदर आ जाता है, जो सिस्टम लगा उससे अंदर आ जाता है। तो अब भूखा चूहा है, पहली बार तो क्या है, बॉक्स में जो लीवर है वो अनायास दबता है। अब धीरे धीरे क्या है, धीरे धीरे ये खोजबीन उसकी क्या है, वो लीवर दबाने लग जाता है, उसको खाना आने लग जाता है। तो कुछ प्रयासों में वही कुछ क्षणों के बाद क्या है, ये जो व्यवहार है ये पुनः आरंभ हो जाता है। यानी कहने का मतलब है जैसे जैसे प्रयासों की संख्या बढ़ती गई, चूहे के द्वारा जो भोजन प्राप्त करने की या लीवर दबाने के बीच का समय अंतराल भी क्या है, घटता गया। यानी एक तरह से हम ये कह सकते हैं कि अनुबंधन पूर्ण हो गया। भाई अनुबंधन तब पूर्ण हो गया भाई जब Skinner बॉक्स में रखते ही चूहा क्या है, लीवर दबाकर भोजन प्राप्त कर ले। तो ये क्या है, अनुक्रिया क्रिया प्रसूत है, जिसका परिणाम क्या है, भोजन प्राप्ति है। भाई जो अनुक्रियाएं कर रहा है ये, वो अनुक्रियाएं क्या है, क्रिया प्रसूत अनुक्रियाएं। भाई ये ऐच्छिक क्रियाएं, मनुष्य क्या भोजन प्राप्त करने के लिए क्रियाएं करता है, और ये इसके नियंत्रण में भी है, भाई चूहे के नियंत्रण में है जो क्रियाएं कर रहा है। तो ये है क्रिया प्रसूत अनुक्रियाएं। तो ये तो चूहे के ऊपर था। जो दूसरा है उसके बारे में बात करें तो वो कबूतर के ऊपर। ये जो चित्र दिख रहा है ये किससे संबंधित था, कबूतर से संबंधित। जो Skinner ने जो सम, अपना समस्या बॉक्स था, Skinner बॉक्स भी कह सकते हैं इसको। तो ये क्रिया प्रसूत अनुबंधन का सिद्धांत है, वो किसके ऊपर भी किया था, कबूतरों के ऊपर भी प्रयोग किया था, लेकिन मुख्यतः किसके ऊपर किया था, भूखे चूहे के ऊपर किया था। अब बात करते हैं इसके प्रयोग के चरण की। तो सबसे पहले हमने देखा कि चूहा है क्या करता है, अनुक्रिया करता है। भाई उछल कूद करता है इधर उधर, भूखा चूहा है तो भूखा चूहा है तो जो ऐच्छिक चीज़ है ये तो मानव द्वारा ऐच्छिक चीज़ें की जाती है। भाई भूख लगेगी तो खाना खाने के लिए वो प्रयासरत रहेगा। तो बाधा अब उसमें क्या है कि बाधा है जो Skinner समस्या बॉक्स है वो बाधा है। सफल अनुक्रिया उसके बाद क्या होती है भाई, लीवर दबाना वो सफल अनुक्रिया। और पुनर्बलन, पुनर्बलन क्या है, लीवर दबाते भोजन प्राप्त हो गया। और अंत में क्या है, भोजन प्राप्त करना वो सीख जाता है, यानी स्थायित्व को प्राप्त कर लेता है। तो ये इसके Skinner के प्रयोग के चरण थे। अब Skinner की मान्यताओं की बात करें, Skinner ने इस सिद्धांत के द्वारा क्या समझाया, तो Skinner क्या कहता है, कि जीव को सिखाने के लिए पहले उद्दीपक देने की आवश्यकता नहीं है। यदि जीव उचित क्रिया करे तो उस पर उद्दीपक के रूप में क्या है, पुनर्बलन दिया जाना चाहिए। देखो पुनर्बलन के ऊपर ये क्या है, ज़्यादा फोकस करता है। भाई पहले उद्दीपक देने की आवश्यकता नहीं है। भाई जैसे एस आर थ्योरी है, उसमें ये स्टिमुलस यानी उद्दीपक पहले दिखाई देता है और रिस्पॉन्स उसको देखकर होता है। एस आर थ्योरी और r s theory इतना ही अंतर है, इसमें पहले रिस्पॉन्स होता है फिर उद्दीपक मिलता है। एस आर और आर एस नाम से पता चल जाता है, इंग्लिश में ध्यान में रखो स्टिमुलस और रिस्पॉन्स, रिस्पॉन्स स्टिमुलस, दोनों में एस आर थ्योरी और R S theory. Stimulus response जो थार्नडाइक की है और रिस्पॉन्स उसके बाद जो उद्दीपक मिलता है। जैसे आपके लिए है वही, आप पहले एग्जाम में, एग्जाम के लिए क्या करोगे, तैयारी करोगे, रिस्पॉन्स पहले अनुक्रियाएं करोगे, कितनी भी अनुक्रिया वो करोगे, उसके बाद आपको क्या है उद्दीपक मिलता है। उद्दीपक का मतलब नौकरी, ये बाद में मिलती है। उछल कूद करोगे, अपने प्रयास करोगे, सहायता लोगे नोट्स की, कोचिंगों की, जो भी आपको उचित लगे, उसके बाद क्या आपको रिस्पॉन्स वो मिलता है। तो ये सारी चीज़ें थी। अब देखो Skinner के अनुसार दो प्रकार के व्यवहार बताता है Skinner. भाई पहला व्यवहार है इसका अनुक्रिया व्यवहार। अनुक्रिया व्यवहार का मतलब है जो अनुक्रिया किसी उद्दीपक के कारण होती है, जैसे एस आर थ्योरी, उसमें पहले उद्दीपक था उसके बाद रिस्पॉन्स होता है, यानी जो थार्नडाइक का सिद्धांत है। ये क्या कहलाता है, अनुक्रिया व्यवहार। जैसे हाथ जलने पर जैसे हम क्या करते हैं, तुरंत हाथ पीछे हटा लेते हैं। जैसे तेज लाइट कोई जलती है तो आंखें बंद कर लेते हैं, भोजन देखकर लार टपकाते हैं, ये सारी चीज़ें क्या है, अनुक्रिया व्यवहार है। अब प्रसूत व्यवहार की बात करें तो जो अनुक्रिया उद्दीपक के कारण नहीं होती, जीव की स्वयं की इच्छा के कारण होती है। भाई चूहा है, चूहा उछल कूद मचा रहा है, एक तो उसका मुख्य उद्देश्य क्या था कि भूखा था तो भोजन चाहिए था, दूसरा था कि एक जेल में कैद है तो कैदी तो बाहर निकलने के लिए प्रयासरत रहेगा ही। तो जो अनुग्रह उद्दीपक के कारण नहीं होती, जीव की स्वयं की इच्छा के कारण होती है, इन्हें क्या कहते हैं, प्रसूत व्यवहार। जैसे भूख लगती है तो व्यक्ति ये सोचता है कि मैं भोजन मेरे को कहीं से मिल जाए, गर्मी लगती है तो ये सोचता है कि मैं कहीं मेरे को स्नान करने का मौका मिल जाए, नहाने का मौका मिल जाए, या मेरे को कूलर की हवा मिल जाए। थकान हो जाती है तो आराम करता है, नींद लेता है। ये सारी चीज़ें हैं वो क्या है, प्रसूत व्यवहार में काउंट होती है। तो इसीलिए तो इसको क्रिया प्रसूत कहा है। क्रिया कौन सी थी, जो चूहा करता है, और प्रसूत का मतलब जो जीव की इच्छा के अनुसार हो रही है वो है क्रिया प्रसूत। अब देखो शैक्षणिक निहितार्थ की बात करें तो सबसे पहले तो है कि पुनर्बलन का उपयोग। भाई इस सिद्धांत के क्या उपयोग है, तो पुनर्बलन, भाई बालक सही अनुक्रिया करता है तो उसे पुनर्बलन दिया जाता है, तो वो क्या है, शीघ्रता से सीख लेता है।
पुनर्बलन के ऊपर जोर दिया गया ना भाई, जैसे लीवर दबाएगा भोजन प्राप्त होगा। भाई पुनर्बलन देखो दंड भी हो सकता है, पुरस्कार भी हो सकता है, नकारात्मक भी हो सकता है, सकारात्मक भी हो सकता है, यानी दोनों प्रकार का पुनर्बलन दिया जाना चाहिए। और बालक को अगर पुनर्बलन मिलता है तो वो आगामी कार्यों के लिए भी क्या उसे अभिप्रेरणा मिलती है, भाई ये काम अच्छा हुआ है, गुरुजी ने शाबाशी दी है, तो आगे के लिए भी क्या है वो अभिप्रेरित होता है। फिर बात आती है अभिकर्मित अधिगम या अनुदेशन। अभिकर्मित अनुदेशन का मतलब होता है कि भाई सबकी देखो इंडिविजुअल डिफरेंसेस अलग अलग होता है, तो व्यक्तिगत विभिन्नताओं के आधार पर क्या है, कोई भी जो अधिगम करता है वो अपनी गति से अधिगम करने की व्यवस्था होती है। भाई जैसी अनुक्रिया करेगा वैसा ही क्या है उसको अधिगम होगा। और निदानात्मक शिक्षण में भी जो Skinner का ये सिद्धांत है वो क्या है, सहायक माना जाता है। इसके बाद बात करते हैं इसके कुछ दोषों की। तो दोषों में देखो सबसे पहले आता है कि सीखने में देखो सबसे महत्वपूर्ण होता है वो क्या होती है, अभिप्रेरणा होती है। लेकिन इसमें किसको मान्यता दी गई है ज़्यादा, पुनर्बलन को अधिक मान्यता दी गई है। और दूसरी चीज़ है कि पिछड़े बालकों के लिए उपयोगी नहीं है, भाई प्रतिभाशाली है उनके लिए तो अच्छा है। भाई किसी को आप कुछ सिखाओगे नहीं ना, पिछड़े यानी जो कमज़ोर बालक है वो सोया रहेगा, उसको कोई मतलब नहीं है क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। तो ये भी एक है कि पिछड़े बालकों के लिए ज़्यादा उपयोगी नहीं है ये। प्रतिभाशाली है वो तो अनुक्रियाएं अपने आप करता है, जैसे सवाल है, प्रश्नावली कोई उसको एक्सरसाइज है वो पहले एडवांस में निकाल लेता है, उसको कोई नहीं आता तो उसको पूछता है। तो ये सारी चीज़ें हैं कि पिछड़े बालकों के लिए ज़्यादा उपयोगी नहीं है। अब बात करते हैं क्रिया प्रसूत अनुबंधन के निर्धारक। देखो वास्तव में जो क्रिया प्रसूत है वो इसका जो रिजल्ट निकलता है उसी से क्या है व्यवहार सीखा जाता है। भाई अंत में जो रिजल्ट है, जो भी रिजल्ट निकलता है उससे क्या है व्यवहार को सीखा जाता है। जैसे भोजन प्राप्त हो रहा है जो रिजल्ट है उसी से क्या वो क्रियाएं बनाई रखी जाती हैं, या फिर ये कह सकते हैं उसमें परिवर्तन किया जा सकता है। तो इन चीज़ों को वह क्या कहते हैं, इन चीज़ों को कहते हैं प्रबलक। और प्रबलक है जो Skinner महोदय ने दो प्रकार के बताए। भाई प्रबलक ऐसी मतलब कोई भी घटना है वांछित अनुक्रिया के घटित होने की संभावना को क्या है ये बढ़ा देता है, कोई भी अनुक्रिया उसके होने की संभावना को बढ़ाता है। तो एक तो होते हैं धनात्मक प्रबलक और एक होते हैं ऋणात्मक प्रबलक। भाई धनात्मक का मतलब है कि जिनका परिणाम सुखद होता है, ऐसे उद्दीपक, भाई उत्प्रेरक नहीं होते साइंस में, वैसे ये हैं। तो ये उद्दीपक होते हैं और इनका परिणाम क्या होता है, सुखद होता है। भाई जैसे भोजन पानी है, प्रशंसा है, धन है, प्रतिष्ठा, ये धनात्मक है। और ऋणात्मक का मतलब होता है जो ऐसी अनुक्रियाएं हैं जो पीड़ादायक उद्दीपकों से क्या छुटकारा दिलाती हैं। जैसे ठंड लग रही है, ठंड लग रही है तो व्यक्ति, अब ठंड क्या है, पीड़ादायक है, तो ठंड से अब छुटकारा कौन दिलाएगा, ठंड से छुटकारा जो कपड़े हैं, गर्म कपड़े हैं वो दिलाएंगे, या लकड़ी है जो जली हुई आग है वो दिलाएगी, या हीटर है। तो ये सारी चीज़ें हैं वो क्या है, ऋणात्मक प्रबलक में आती है। भाई ऋणात्मक प्रबलक एक तरह से वो दंड नहीं है, लेकिन ये क्या है, जो अनुक्रियाएं उनको क्या है, कम करता है ऋणात्मक प्रबलक। तो दोस्तों ये आज का जो सिद्धांत था ये हमने विस्तार से पढ़ा है, इससे बाहर कोई आने की संभावना कम है, क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत। दोस्तों वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, कमेंट करें और अगर आप चैनल के ऊपर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि जो लेटेस्ट वीडियोज़ है उनका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। Thank you दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।